स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Comfy Cars में। और आज हम बात करेंगे 8 upcoming cars के बारे में जो कि आने वाले साल मतलब 2024 में भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर 1 पर आती है निसान ज्यूक। ज्यूक दरअसल एक 5 सीटर SUV है जो यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। 8 लाख रुपए से गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 14 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। कार को बी प्लेटफॉर्म पर बनाया गया जो कि बहुत ही ड्यूरेबल प्लेटफॉर्म है। कार की जो लाइटिंग है, उनकी जो विजिबिलिटी है, उनको लेकर भी कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। बात कर लेते हैं कार के इंजन की, तो कार में आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलेंगे। पहला आपको मिलेगा 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन और दूसरा आपको मिल जाएगा 1.5 लीटर का naturally aspirated petrol engine. 5 speed के मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपकी वाली गाड़ी मिल जाएगी। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप 5 लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। फीचर्स में 360 degree camera, blind spot, climate control, leather upholstery seat, 10 inch infotainment system, LCD instrument console, ये सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाने वाले हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो जनवरी 2024 में ये जो कार है वो कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 2 पर आती है टोयोटा रेज। रेज एक 5 सीटर SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 8 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 15 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, बहुत ही बढ़िया लुक्स इस कार को दिया गया है और जो कार के इलेक्ट्रिकल्स की वर्किंग है, जो विजिबिलिटी है और जो क्वालिटी है वो भी यहाँ पर आपको शानदार लेवल की मिल जाती है, तो उनको लेकर कोई भी कंप्लेन आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन ऑप्शन मिलेगा जो कि है 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाने वाला है। बात कर लेते हैं कार के इंटीरियर से, तो आप 5 लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। स्पेस को लेकर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। 360 degree camera, blind spot, dual zone climate control, digital driver display, heads up display, ventilated seat, panoramic sunroof, ये सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो जनवरी 2024 में ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 3 पर आती है होंडा WR-V। WR-V एक कॉम्पैक्ट 5 सीटर SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 8 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 14 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो पहले के मुकाबले काफ़ी इंप्रूव कर दिया गया है और इस कार को अमीज़ के प्लेटफॉर्म पर बनाया जाएगा। जो कार का लुक्स है वो बहुत ही शानदार है और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स की वर्किंग है, जो विजिबिलिटी है वो भी यहाँ पर आपको शानदार मिल जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1.2 लीटर का iVTEC petrol engine, जिसमें आपको 100 bhp की पावर और 125 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। 5 स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और CVT automatic transmission में आपकी वाली गाड़ी मिल जाने वाली है। बात कर लेते हैं कार के इंटीरियर से, तो आपकी फैमिली में अगर 5 लोग हैं तो आप आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे।
7 inch infotainment system, auto AC, wireless charging, drive modes भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, सनरूफ भी दिया जाएगा, सेफ्टी के लिए 6 airbags, ABS, EBD, lane changing assist, ये सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाने वाले हैं। अब अगर बात कर लेते हैं ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो जनवरी के स्टार्टिंग में 2024 में ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 4 पर आती है सुजुकी scross. scross भी एक 5 सीटर SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 9 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 15 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है और यहाँ पर जो कार की लेंथ है वो भी अच्छी खासी लंबी है, जिससे ये पता लगता है कि अंदर इंटीरियर से जो स्पेस और कंफर्टेबिलिटी है वो आपको और दूसरी कार के मुकाबले ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिल जाती है। कार की जो लाइटिंग है, उनकी जो विजिबिलिटी, जो क्वालिटी, वो भी यहाँ पर आपको शानदार लेवल की मिल जाएगी, तो उनको लेकर भी कोई भी कंप्लेन आपको फेस नहीं करना पड़ेगा। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दे दिया जाएगा। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप 5 लोग आराम से कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे। 8 inch infotainment system, wireless phone charging आपको मिल जाता है, डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल, यहाँ पर आपको ड्राइव मोड्स भी दिए जाएंगे, एनालॉग और डिजिटल का मीटर दिया जाएगा। ऐसे बहुत सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाने वाले हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो जनवरी 2024 में ये कार भी भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 5 पर आती है रेनॉल्ट डस्टर। जी हाँ दोस्तों, डस्टर वापसी भारतीय बाज़ार में आने वाली है और देखा जाए तो ये कार वापसी 5 सीटर SUV के अंदर ही आएगी, जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 9 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 15 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है इसमें यहाँ पर मेजर चेंजेस किए जाएंगे, पहले के मुकाबले नया लुक्स आपको यहाँ पर ऑफर किया जाएगा और जो इसके टेक्निकल फीचर्स हैं उनमें भी यहाँ पर इंप्रूवमेंट कर दिया जाएगा। कार को B0 platform पर बनाया गया जो कि बहुत ही ड्यूरेबल प्लेटफॉर्म है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको 2 इंजन ऑप्शंस मिलेंगे। पहला को मिलेगा 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल और दूसरा को मिल जाएगा 1.5 लीटर का naturally aspirated petrol engine. 5 speed के मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको ये वाली गाड़ी में दिया जाएगा। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप 5 लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं वो भी यहाँ पर आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया मिल जाएंगे और जो सेफ्टी फीचर्स हैं, जो कार की बिल्ड क्वालिटी है वो भी यहाँ पर आपको ज़बरदस्त ऑफर करवा दी जाएगी। बात कर लेते हैं ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो दोस्तों जनवरी एंड या फिर फरवरी स्टार्टिंग में ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 6 पर आती है टोयोटा रश। रश एक डिसेंट सी दिखने वाली 7 सीटर SUV है। तो जो फैमिली एक 7 सीटर कार लेने का प्लान कर रही है और जिसका बजट कम है वो इस कार के लिए थोड़ा सा वेट कर सकती है।
10 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो यहाँ पर आपको तकरीबन 15 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो डिसेंट सही है, लेकिन डिसेंट लुक्स में ये कार देखने में बहुत ही बढ़िया लगती है और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स की क्वालिटी, जो विजिबिलिटी है वो भी यहाँ पर आपको शानदार ऑफर करवा दी जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलता है जो कि है 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दे दिया जाएगा। कार के इंटीरियर से बात करें तो अंदर आपको अच्छी खासी स्पेस मिल जाती है। थर्ड रो में भी आप बढ़िया तरीके से बैठ सकते हो और जो सेकंड रो उसमें आपको बढ़िया लेग रूम और हेड रूम ऑफर करवा दिया जाता है। बाकी जो प्राइस के हिसाब से फीचर्स हैं वो भी यहाँ पर आपको शानदार मिल जाते हैं और जो सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी आपको इस कार में बढ़िया ऑफर करवा दिए जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो फरवरी 2024 में ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 7 पर आती है होंडा BRV। BRV एक प्रीमियम 7 सीटर SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 10 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 15 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही खूबसूरत है और कार के जो इलेक्ट्रिकल्स है उनकी जो वर्किंग है, जो विजिबिलिटी है वो भी यहाँ पर आपको A1 quality की मिल जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलता है जो कि है 1.5 लीटर का iVTEC petrol engine, जिसमें आपको 121 bhp की पावर और 145 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। 6 स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और CVT automatic transmission में आपकी वाली गाड़ी मिल जाती है। बात कर लेते हैं कार के इंटीरियर से, तो आप 7 लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे, स्पेस को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। 7 inch infotainment system, auto AC, wireless charging, drive modes, panoramic sunroof, safety के लिए 6 airbags, ABS, EBD, lane changing assist, ये सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो फरवरी 2024 में ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 8 पर आती है टोयोटा अवेंजा। अवेंजा एक 7 सीटर MPV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 9 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 15 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है और जो कार के इलेक्ट्रिकल्स की वर्किंग है, जो विजिबिलिटी है वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ऑफर करवा दिया जाएगा। कार के इंटीरियर से बात करें तो ये एक MPV car है जिसमें आपको थोड़ी बहुत अच्छी स्पेस मिल जाती है और थोड़ी बहुत अच्छी कंफर्टेबिलिटी ऑफर करवा दी जाती है। तो यहाँ पर आप 7 लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे, स्पेस को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। जो कार में फीचर्स हैं वो भी यहाँ पर आपको शानदार मिल जाएंगे और जो सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी यहाँ पर टोयोटा कंपनी आपको ज़बरदस्त ऑफर कर देती है। अब अगर बात कर लेते हैं ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो जनवरी 2024 में ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताओ कि इन 8 कार्स में से आपको कौन सी गाड़ी यहाँ पर सबसे ज़्यादा पसंद आई है। अभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.